जय हिंद दोस्तों, मैं Nidhi Ben Chauhan. आज हम करेंगे question number twenty four. Question number twenty four में दिया है pair of consecutive even positive integers. ये क्वेश्चन भी ट्वेंटी थ्री के जैसा ही है, सेम कंसेप्ट से ही ये क्वेश्चन भी सॉल्व हो जाएगा। यहाँ पे ये आपसे कह रहे हैं find all pairs of consecutive even positive integers both of which are larger than five such that their sum is less than twenty three. आपको इवन पॉजिटिव इंटीजर का कॉन्सेक्यूटिव पेयर बनाना है, मतलब दो है तो फोर, फोर है तो सिक्स, सिक्स है तो एट, ये पेयर बन गया। अब इस पेयर में दोनों इवन नंबर्स हैं और कॉन्सेक्यूटिव हैं। कॉन्सेक्यूटिव का मतलब होता है इसके जस्ट बाद वाला जो इवन नंबर है, जैसे दो के जस्ट बाद वाला इवन नंबर है फोर, अगर फोर लेते हैं तो फोर के जस्ट बाद वाला इवन नंबर है सिक्स, तो ये पेयर है इवन कॉन्सेक्यूटिव इंटीजर के, दोनों इवन हैं, दोनों एक के बाद एक हैं और ये इनके पेयर हैं। अब क्योंकि यहाँ पे फाइंड करना है ऑल पॉजिटिव इंटीजर, तो इसमें पहले वाले को x कहेंगे और दूसरे वाले को x plus two कहेंगे। पहला नंबर छोटा है, दूसरा नंबर बड़ा है सभी पेयर में। तो जब ये पेयर बनेगा कॉन्सेक्यूटिव इवन पॉजिटिव इंटीजर्स के, तो इस पेयर में एक इवन पॉजिटिव इंटीजर है वो छोटा होगा और दूसरा बड़ा होगा। तो छोटे वाले को अज्यूम करेंगे x और दूसरे को बड़े को कहेंगे x plus two. Two plus two, two plus two equal to four. अगर फोर है तो four plus two equal to six. तो जब हम एक इवन कॉन्जिटिव पॉजिटिव नंबर का पेयर लिखेंगे तो पेयर होगा x, x plus two. अगर x इवन है, अगर ये टू है तो ये होगा two plus two means two और फोर, ये वाला पेयर। अगर x फोर है तो दूसरा नंबर होगा फोर प्लस टू यानी कि ये फोर और सिक्स। तो इस तरीके से हमने कॉन्सेक्यूटिव इवन पॉजिटिव इंटीजर का पेयर लिखने की कोशिश की। तो यहाँ पे लिखेंगे let x be the smaller of two consecutive even positive integers. छोटे पॉजिटिव इंटीजर को हमने अज्यूम किया है यहाँ पर x। सो जो दूसरा होगा the other even positive integer will be x plus two, बड़ा वाला। अब क्वेश्चन में कहा है both of which are larger than five, जो दोनों ये इंटीजर्स हैं कॉन्सेक्यूटिव इवन पॉजिटिव इंटीजर, इन दोनों की खासियत है अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, जो ये दोनों हैं एक x है और दूसरा है, दोनों कॉन्जिटिव इवन पॉजिटिव इंटीजर हैं, इन दोनों की स्पेशलिटी है, दोनों पाँच से बड़े हैं। Okay, x greater than five और जो x plus two है वो भी पाँच से बड़ा है, यानी कि x plus two greater than five. इसके साथ ही आगे क्वेश्चन में कहा है इन दोनों का सम, किसका, इसका मैं निशान डाल देती हूँ, इसका और इसका जो सम है वो तेईस से छोटा है। तो सम लिखेंगे x x plus two smaller than twenty three. तो ये तीन इनइक्वालिटी वन टू थ्री यहाँ पे हमें मिली है। अब हमें जितने भी pairs of consecutive even positive integers मिलेंगे जो इन कंडीशन को फुलफिल करेंगे वो सभी पेयर हमें लिखने हैं। अब पहला एक्स हमें मिला है, अगले पेज पर चलते हैं। पहला एक्स हमें मिला है x ग्रेटर देन फाइव और दूसरा एक्स हमें मिला है x plus two greater than five. इसे सॉल्व कर लेते हैं। एल एच एस पर सिर्फ वेरिएबल होना चाहिए तो इस दो को हटाने के लिए दोनों तरफ माइनस टू कर देंगे तो ये होगा x plus two minus two greater than five minus two. Okay, यहाँ पर टू से टू हो गया कैंसिल, तो यहाँ पर बचा सिर्फ x और फाइव माइनस टू ये हो गया थ्री, तो x मिला तीन से बड़ा। अब तीसरी इनइक्वालिटी को देखते हैं। इसमें कहा था कि इन दोनों कॉन्सेक्यूटिव इवन पॉजिटिव इंटीजर का जो सम है वो तेईस से छोटा है। इसका मतलब कि x plus x होगा two x plus two less than twenty three. यहाँ से भी x की वैल्यू फाइंड करेंगे तो दो, ये वाला जो दो है यहाँ से हटाना है तो दोनों तरफ माइनस टू कर देंगे तो ये बनेगा two x plus two minus two less than twenty three minus two. यहाँ पर टू से टू हो गया कैंसिल, ओके, तो बचा two x less than twenty three minus two, ये हो गया twenty one. Two x less than twenty one. अब एल एच एस पर सिर्फ x होना चाहिए तो दोनों तरफ डिवाइड कर देंगे टू से, तो ये बना two x upon two less than twenty one upon two. अब ये वाला टू से टू हो गया कैंसिल, और यहाँ पर मिलेगा टेन पॉइंट फाइव, इक्कीस बटे दो को हम टेन पॉइंट फाइव लिख सकते हैं। अब x जो है वो लेस देन टेन पॉइंट फाइव है। अब यहाँ पर दो केस मिले हैं, पहला पाँच लेस देन एक्स और x छोटा है टेन पॉइंट फाइव से, दूसरा तीन छोटा है x से और x less than ten point five. तो यहाँ पे लिखते हैं x बड़ा है पाँच से, दोनों कंडीशन को हम सॉल्व करेंगे। ओके, x बड़ा है पाँच से लेकिन छोटा है टेन पॉइंट फाइव से, तो ये कंडीशन हमें मिली। तो फाइव और टेन पॉइंट फाइव के बीच में जितने भी इवन पॉजिटिव इंटीजर आपको मिलते हैं वो लिख देने हैं, छः आठ दस। तो ये पॉजिटिव सॉरी पॉसिबल एक्स हैं, तो पॉसिबल पेयर होंगे एक्स एक्स प्लस टू के अकॉर्डिंग। यहाँ पे हम लिख देते हैं एक्स और एक्स प्लस टू के अकॉर्डिंग। ओके, तो ये अगर एक्स है तो दूसरा एक्स प्लस टू, यानी छः में दो ऐड करेंगे तो आठ। ओके, अगर ये x है तो ये x प्लस टू, आठ में दो जोड़ेंगे तो दस। इसी तरह से यदि ये x है तो x में यानी कि टेन में दो जोड़ेंगे तो हमें मिलेगा ट्वेल्व। ओके, ये हमारे पेयर बन गए। क्वेश्चन में दी गई कंडीशन को फुलफिल कर रहे हैं। ऐसा पेयर होना चाहिए कि उस पेयर में जो दोनों नंबर है वो पाँच से बड़े हैं, तो इन सभी पेयर में दोनों नंबर पाँच से बड़े हैं और इनका जब सम करेंगे तो ट्वेंटी थ्री से छोटा आएगा। छः प्लस आठ फोर्टीन, आठ प्लस दस एटीन, टेन प्लस ट्वेल्व ट्वेंटी टू। तो दी गई कंडीशन यहाँ पर फुलफिल हो रही है। और अगर हम दूसरी कंडीशन को लेते हैं, यानी कि थ्री छोटा है एक्स से और एक्स छोटा है टेन पॉइंट फाइव से, अगर एक्स तीन से बड़ा और टेन पॉइंट फाइव से छोटा ले लिया तो x है इवन पॉजिटिव इंटीजर, तो x होगा फोर सिक्स एट टेन आएगा। अगर हम इसका पेयर बनाएं तो बनेगा four six six eight eight ten ten और ट्वेल्व। लेकिन ये गलत हो जाएगा क्योंकि फोर सिक्स हम नहीं ले सकते। ओके, फोर सिक्स हम नहीं ले सकते, वो सभी पेयर चाहिए जो क्वेश्चन की कंडीशन को फुलफिल करें। कंडीशन है पेयर के दोनों नंबर पाँच से बड़े होने चाहिए, तो चार पाँच से बड़ा नहीं है, तो इसलिए इस केस को हम नहीं ले सकते, तो इसलिए इस केस को हम नहीं लेंगे। हमारा आंसर होगा ये वाला केस।